मालती और संतोष की तीर जैसे शब्द न केवल कसक को, बल्कि कसक के माँ बाप कुमार और तुलसी के मान और प्रतिष्ठा को भी भेद रहे थे। अगर आपको मेरी किसी बात पर एतबार नहीं है तो चलिए अस्पताल। अभी मेरा टेस्ट कराकर सब काला और सफ़ेद जान लीजिए। पीरियड्स के आधार पर आप कब तक घर की लड़कियों को कदम कदम अपमानित करते रहेंगी माँ जी? हाय हाय मामी जी, अगर बात बाहर पता चल गई तो ठाकुरों की तो इज़्ज़त पीढ़ियों तक मिट्टी में चली जाएगी। अच्छा तो अब तेरी ये चालबाजी है। तू चाहती है कि हम तेरे किए कांड बाहर वालों को चीख चीख कर बता दे? और तुम समझी जी? लाज ना ही समझी जी तुमको? अपनी ऐसी लड़की हमारे मत्थे मरते हुए, जो शादी से पहले ही अपना कुआरापन खो चुकी है। और समधन जी, आपने तो बताया ही होगा अपनी बेटी को कि पति को कैसे खुश रखा जाता है। माँ जी, बस करिए। माँ बाबा, आप मत जोड़िए इनके आगे हाथ। मैं आप संग मायके ही लौट जाती हूँ। कसक ने एक पल के लिए जोश में आकर ऐसा कह तो दिया था, मगर तभी उसे अपने भाई बहनों के चेहरे याद आ जाते हैं और वो अपने कदमों को रोक देती है। तभी ये पक रही खिचड़ी में और मसाला डालने के लिए वह माधुरी अपना लैपटॉप लेकर आती है और अनजान बनने का नाटक करते हुए बोलती है, वो दादी, मैं ऐसे ही छोटी माँ को सोशल मीडिया पर फॉलो करने के लिए ढूंढ रही थी तो पता चला इनका तो लड़कों के साथ भी बड़ा ही याराना था। वैसे ये कौन था छोटी माँ? देखो, ये लड़का। और माधुरी कसक और अंबुज की साथ वाली फ़ोटो दिखाती है, जिसे देख मालती तो आग बबूला हो जाती है। वैसे छोटी माँ, ये देखो, आपकी शादी के एल्बम में भी नज़र आ रहा है। इतना सुनते ही मालती कसक पर थप्पड़ बरसाने लगती है। कल मोही कुलक्षणी, कांड करने के लिए तुझे तेरा शादी का दिन ही मिला था क्या? या उससे पहले तेरे से संबंध थे? यही है ना वो जिसके साथ अपना खुआरापन बांट कर आई है? माधुरी, ऐसा कुछ नहीं है। तुम तो जानती हो, हमारी एज में लड़कों से दोस्ती होना कितना आम हो गया है। अंबुज और मेरे बीच कभी मर्यादा नहीं पार हुई है। हाँ दादी, ये बात वैसे ठीक है। Like having boys as friend is like common now, but having boyfriend, hmm, बाकी तो छोटी माँ है तो आखिर मेरी ही उम्र की ऐसी उम्र में लड़कपन में मन मचल जाता है और ऐसे हो जाता है, गलती से प्रेग्नेंट वगैरह। ये सुन कसक को बहुत ज़ोर से गुस्सा आता है और वो माधुरी पर हाथ उठाने ही वाली थी कि माधुरी बीच में कसक का हाथ पकड़कर मोड़ देती है और झटक देती है। सच सुनने में इतनी तकलीफ़ है ना लड़की तो कर्म कर, ऐसे कान नहीं, वरना ये ठाकुरों की बस्ती है। एक मिनट नहीं लगेगी उनको तेरे और तेरे परिवार की छीछा लैदर करने में ऑलराइट कसक टुकर टुकर माधुरी की ओर देख रही थी। आखिर इतना जहर किसके मन में होता है? कसक उल्टे पांव अपने माँ बाप के साथ लौट जाने का फैसला और मज़बूत कर लेती है।
पर बेटा, वापस लौट जाने से भी क्या होगा? इन धूर्त लोगों ने तेरे माथे पर जो कलंक लगाया है, उसके साथ जीना तो मरने से भी बदतर है।
बहन जी, मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, आप प्लीज़ थोड़ा धैर्य से हालात को समझें।
समधन जी, माना कि हमारी बेटी के माँ बाप है और बेटी के माँ बाप का कलेजा इस जहान में सबसे मज़बूत होता है, जो अपनी पाली पोसी हुई बेटी को एक पल में पराई कर देते हैं। पर सबसे नाजुक हृदय भी हमारा ही होता है। आप जो मेरी बेटी पर इल्ज़ाम लगा रही हैं, वो उसकी ज़िंदगी को नरक कर देंगे। हाँ, ये बड़ी बातें करने के बजाय अगर तुम अपनी सच्चाई साबित कर सकते हो तो आगे कुछ बोलो। इस कुलक्षणी को अगर अपनी पवित्रता साबित करनी है तो इसे तीन कड़ी अग्नि परीक्षा देनी होंगी। और ये सुनते ही तुलसी, कुमार और कसक एक दूसरे के चेहरे की ओर देखने लगे। मगर विक्रांत के पापा इस चीज के लिए मानेंगे क्या माँ जी? तभी मालती के पास विनायक का फोन आता है। बेटा, वो मैंने तुझे बहू के बारे में बताया था ना?
माँ, आप इस घर की बड़ी हैं, जो आपको ठीक लगे वही करिए। मुझे आपके हर फैसले पर पूरा विश्वास है। और हाँ, मैं कुछ दिन घर नहीं आऊँगा, आउट ऑफ़ स्टेशन जा रहा हूँ। पर जब तक लौटूं मुझे मेरे घर में शांति का माहौल मिलना चाहिए माँ। कसक को मेरा प्यार देना।
मालती मुस्कुराकर फोन काट देती है। प्यार देना तो दूर, वह विनायक ने उसे फोन पर क्या क्या कहा ये तक नहीं बताती। विनायक मुस्कुराकर बगल में बैठे अंबुज से हाथ मिलाता है और उसे अटैची भरकर पैसा देता है। बदले में अंबुज उसे एक पैकेट देता है जिसमें कुछ खास ही होगा, जिसके बदले में अंबुज को विनायक से इतना पैसा मिला था।
और अंबुज, ये रहा वो पता जहाँ तुम्हें अब जाना है। यही है तुम्हारी अगली मंजिल।
अंबुज खुश होकर गाड़ी से बाहर उतरता है। विनायक बगल में बैठे विक्रांत की ओर गुस्से से देखने लगता है।
इस लड़के की उम्र जानते हो? तुमसे दो चार साल छोटी ही होगी। तब भी देखो खुद का अपना नाम बनाने के पीछे कितनी मेहनत कर रहा है। तुम्हारी तरह बाप की फैक्ट्री में नहीं जाता।
विक्रांत को अपने बाप का ताना बहुत चुभता है और वह कांच नीचे कर अंबुज को आवाज लगाता है।
सुनो बच्चे, तुम अगले प्रोजेक्ट में मेरे इस नालायक बेटे को भी साथ लेना, शायद कुछ सीख ही जाए। हरदम बस विदेशी संगीत सुनता रहता है, ज़िम्मेदारी नाम की चीज़ ही नहीं है इसमें।
अंबुज हाँ में सिर हिलाता है, पर विक्रांत का ईगो तो हर्ट हो चुका था। वह इसे घूर कर देखता है। बात हुई मेरी तेरे पति से, और मेरे बेटे की भी यही मंजूरी है। संतोष, इनका फोन छीन ले। संतोष कुमार तुलसी और कसक तीनों का फोन छीन लेती है। ठकुराइन बनकर आई कसक को एकदम से अपराधी भाव महसूस होने लगा था। आज से तेरी जिंदगी सन्यासी की जिंदगी से भी गई गुजरी होगी। ये सुख सुविधा से तुम सब वंचित रहोगे, और अगर सब ठीक करना चाहते हो तो तुम्हारे पास दो ही रास्ते हैं। एक, या तो ये कसक तीनों अग्नि परीक्षा में सफल हो जाएं, या फिर मेरे बेटे ने तुमको जितना पैसा दिया है उसका दुगना मुझे लौटा दिया जाए। ये सुनते ही कुमार अपने हाथ जोड़ गिड़गिड़ाने लगता है।
बहन जी, ये आप क्या कर रही हैं? हमारी बेटी की शादी को अभी दो महीना भी नहीं हुआ है और मैं इतनी जल्दी पचास लाख रुपए कैसे लाऊँगा? ऐसा अनर्थ ना करें।
अपने बाप को ऐसे मजबूर देख कसक विनायक को घर के फोन से फोन करने की बार बार कोशिश कर रही थी, मगर विनायक बिजी होने के कारण फोन नहीं उठा रहा था। रुक जाओ माँ बाबा, मैं जानती हूँ इस दलदल से मुझे खुद को कैसे बाहर निकालना है।
मैं अग्नि परीक्षा देने के लिए तैयार हूँ। मालती ये सुनते ही तालियां बजाने लगती है। संतोष भी मन ही मन खुश हो रही थी। जितना मैं माँ जी को जानती हूँ, ये मंथरा और शकुनी की भी माँ है। ऐसी वैसी परीक्षा थोड़ी ना देगी छोटी ठकुराइन को। ये जरूर इसका जीना हराम करने वाली है और फिर इसका पत्ता हो जाएगा साफ और फिर मैं बनूंगी बड़ी ठकुराइन। परीक्षा क्या है वो मैं इसके सामने नहीं बताऊंगी। कसक कमरे में चली जाती है और मालती उसके माँ बाप तीनों को कड़ी परीक्षाएं बताती है। पहली परीक्षा पहली परीक्षा में तेरी बेटी को सात दिन तक अन्न का दाना और जल भी बिना ग्रहण किए रहना होगा। अगर वो गलती से इस परीक्षा में पास हो भी गई तो अगली परीक्षा उसके बाद बताऊंगी, पर इसकी नौबत नहीं आएगी। ये सुनते ही तुलसी और कुमार के प्राण घुटनों में आ जाते हैं और वो जमीन पर गिर जाते हैं। कुमार ने अपना माथा पीट लिया था।
अरे मेरे राम जी, ये क्या अनर्थ हो गया मुझसे। दूसरे बच्चों की जिंदगी बनाने के चक्कर में मैंने तो मेरी कसक को ही कुएं में धकेल दिया। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा।
कुमार और तुलसी जाकर कसक को सारी बात बताते हैं।
सब यहाँ तेरे खिलाफ हो चुके हैं। मुझे कुंवर सास से ऐसी उम्मीद नहीं थी।
उस बारिश की रात जब वो घर आकर हमसे तेरा हाथ मांगे थे, तब तो ऐसा लगा था जैसे डूबती कश्ती का सहारा बनकर कोई मसीहा हमारे दर पर आया है। लेकिन हमको क्या पता था कि हमारी बेटी को तो हमने महासागर में डूबने को छोड़ दिया। बेटा, मगर तू चिंता मत कर, तुझे कोई भी परीक्षा देने की कोई जरूरत नहीं है। तेरा ये बाप अपना अंग अंग बेचकर इनके मुंह पर पैसा फेंक कर मारेगा, लेकिन अपने बेटे को यूं जलील नहीं होने देगा। कसक अपने पिता को सीने से लगाती है और अपनी माँ का सिर सहलाकर दोनों के आंसू पोंछती है। पापा, मैं बेटी हूँ आपकी, कोई अभिशाप नहीं जो अपने पिता का अंग बिकने पर मजबूर कर दूं। और जब मेरा कोई दोष ही नहीं तो किस बात का हर्जाना देंगे आप? जलील तो हम तब होंगे जब बिना गलती इनके पैसे दें। नहीं, बिल्कुल नहीं। आपकी कसक अग्नि परीक्षा देगी, बिल्कुल देगी। बिटिया मगर बिन खाए पिए तो कैसे रहेगी? माँ बाप की छत्र छाया के बिना जब बेटियां पराए घर में रहना सीख जाती हैं तो ये तो फिर भी बिना भोजन के रहना है माँ। बस माँ, अब बारी सही और गलत की नहीं है, अब बारी है अपमान और मान की, और मेरा खोया मान मैं पाकर रहूंगी। और कसक तुलसी और कुमार के पांव छूकर पहली अग्नि परीक्षा के लिए तैयार हो जाती है। और अगली सुबह जब कसक नहा धोकर बाहर आती है तो मालती, संतोष और बाकी लोग भी बाहर आ जाते हैं। नौकरों, अपना कमरा खाली करो, बिस्तर चटाई वगैरह सब हटा दो वहां से। ध्यान रहे, पंखा, हाथ पंखा, किसी भी तरह का सुख साधन अंदर मौजूद ना हो। और नौकर ऐसा ही करते हैं। मालती कसक को उस कमरे में धकेल कर कमरा बाहर से बंद कर देती है। इसके माँ बाप जरूर चालाकी करेंगे, इसलिए ये ताला अब सात दिन बाद ही खुलेगा।
कसक हिम्मत से बिना जल और अन्न ग्रहण किए पूरा एक दिन निकाल देती है। रात का समय होता है। वह बेचारी अपनी साड़ी का एक कोना बिछाकर उसी पर सो जाती है। मच्छरों ने तंग किया, गर्मी ने सताया, पर फिर भी कसक हिम्मत नहीं हारी। हेलो ब्रो, क्या लगता है ये छोटी माँ, आई I mean mean, ये कसक की बच्ची कितने दिन में मर जाएगी?
अरे दादी की दी हुई सजा है, ज़्यादा टिक नहीं पाएगी। तू शर्त लगा ले मुझसे, अगर तू जीती तो तेरी गोवा की ट्रिप मेरी पॉकेट मनी से, और मैं जीता तब तो फिर तू सोच ले छोटी, मैं तुझसे क्या कुछ नहीं करवाऊँगा। <laughs>
कसक बेचारी दोनों भाई बहनों के लिए केवल एक शर्त जीतने मात्र का सौदा बनकर रह गई थी। किस्मत भी आपको खुद ब खुद उलझाने का काम खूब करती है और लोग कहते हैं कि सब कुछ लकीरों में लिखा होता है, पर मैं कहती हूँ लकीरें तो बस जिंदगी की रफ कॉपी होती हैं, असल फैसला तो किस्मत ही करती है। कसक सब कुछ हार तो रही थी, मगर फिर भी कसक ने हिम्मत रखी। एक के बाद एक तीन दिन बिना उफ किए निकल जाते हैं। कसक के पास केवल कमरे के कोने में बने बाथरूम के अलावा और कोई जगह नहीं थी। चौथा दिन था। कसक का कमरा रसोई के ठीक बगल में था और मालती ने जानबूझकर उस दिन सोलह तरह के स्वादिष्ट पकवान बनाए, जिसकी गंध कसक के मन को ललचा रही थी। मगर क्या वो सजा पूरी कर पाएगी या फिर कहीं सबके मन में पैदा हुआ शक हकीकत में बदल जाएगा? जानने के लिए देखिए हमारी खट्टी मीठी चटपटी और मसालेदार कहानी छोटी माँ, केवल love city पर। Thanks for watching.